नमस्कार, द Cooking Rack में आप सभी का स्वागत है। आज हम बना रहे हैं Tawa Aloo Chaat. चाट सभी को बहुत पसंद आती है और ये Tawa Aloo Chaat झटपट बन जाती है और बहुत कम इंग्रेडिएंट से ये बन जाती है। तो रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने लिया है 300 ग्राम उबले आलू। आलू को उबाल कर हमने एक घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया था और अब इसे छील लेंगे। इस चाट को बनाने के लिए बड़े साइज़ के ही आलू लीजिए। अब आलू को गोल गोल स्लाइस में काट लेंगे। साइड के आलू को काट कर अलग कर देंगे और आप देखिए इस तरह हम आलू के टुकड़े को काटेंगे, ना ज़्यादा मोटा और ना ज़्यादा पतला। आप आलू उबाल कर फ्रिज में ज़रूर रखिए, इससे आलू कड़ा हो जाता है और उसके स्लाइस बहुत अच्छे कटते हैं। तो हमने सारे आलूओं को काट लिया है और इस साइड के आलू को हम सब्जी में यूज कर लेंगे। अब लेंगे तीन चम्मच हरी धनिया की चटनी। ये नॉर्मल चटनी है जो हम लोग घर में बनाते हैं। अब इसमें डालेंगे दो चम्मच कॉर्नफ्लावर और डालेंगे आधा चम्मच भुना हुआ पिसा जीरा, आधा चम्मच पिसा हुआ लाल मिर्चा, आधा चम्मच चाट मसाला और आधा चम्मच काला नमक। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालिए क्योंकि चटनी में नमक होता है। और डाल देंगे आधे नींबू का रस। सभी को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं इसका घोल इतना गाढ़ा हमें रखना है। अगर आपका घोल गाढ़ा है तो थोड़ा पानी डाल लीजिए और पतला है तो थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर डाल लीजिए। अब आलू के टुकड़े को चटनी में डाल देंगे। आप कॉर्नफ्लोर की जगह चावल का आटा यूज कर सकते हैं या अरारोट यूज कर सकते हैं। अब एक तवा गरम करेंगे मीडियम फ्लेम पर और उस पर डाल देंगे थोड़ा सा तेल। तेल को अच्छी तरह तवे पर फैला देंगे और अब एक एक आलू के टुकड़े को चटनी में कोट करके तवे पर डाल देंगे। आप देखिए इसी तरह हम सारे टुकड़े को तवे पर डाल देंगे। फ्लेम को मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पर आलू को गोल्डन ब्राउन होने तक भूनेंगे। अब इसके ऊपर डाल देंगे थोड़ा सा तेल और साइड में भी डाल देंगे तेल। आप चाहें तो इस आलू को डीप फ्राई करके भी चाट बना सकते हैं। आलू एक साइड गोल्डन ब्राउन हो गया है, अब इसे पलट देंगे।
तो इस तरह हम पलट कर दोनों साइड आलू को गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। तो आलू दोनों साइड गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब इसे प्लेट में निकाल लेंगे और फ्लेम को बंद कर देंगे। ये आलू चाट बनाने के लिए तैयार है। इसे हम दो तरीके से सर्व करेंगे। तो मेरा पहला तरीका है, पहले आलू को प्लेट में निकाल लेंगे और इसके ऊपर डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज। अगर आप प्याज खाते हैं तो ही डालिए, नहीं तो स्किप कर दीजिए। और डाल देंगे बारीक कटा हरा धनिया और ऊपर से डालेंगे थोड़ा सा चाट मसाला और थोड़ा सा पिसा हुआ लाल मिर्चा। तो ये चाट बनकर तैयार है। आप इसे चाय के साथ भी खा सकते हैं और खाने के साथ भी खा सकते हैं। चाट बहुत ही स्वादिष्ट बना है। और दूसरा तरीका जो है चाट बनाने का, उसे पहले आलू को प्लेट में निकाल लेंगे और यहाँ पर हमने लिया है एक कप दही। दही में डालेंगे आधा चम्मच पिसा हुआ चीनी। अच्छी तरह दही को फेंट लेंगे और दही को डालेंगे आलू के ऊपर। थोड़ा थोड़ा दही सभी आलूओं के ऊपर डाल देंगे और ये है इमली की खट्टी मीठी चटनी, इसे भी थोड़ा थोड़ा आलू के ऊपर डालेंगे। आप अपने पसंद से चटनी, दही कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। और ये है हरी धनिया की चटनी, इसे भी डाल देंगे आलूओं के ऊपर। और अब डालेंगे बारीक कटा हरा मिर्चा। मिर्चा आप अपने पसंद से कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। और डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। और इसके ऊपर डालेंगे थोड़ा सा अनारदाना। अनारदाना ऑप्शनल है, लेकिन अनारदाना डालने से चाट देखने में भी सुंदर लगता है और खाने में भी। अब ऊपर से डाल देंगे थोड़ा सा चाट मसाला और पिसा हुआ लाल मिर्चा। अब इसके ऊपर डालेंगे कटा हुआ प्याज। ये ऑप्शनल है, आप प्याज खाते हैं तो ही डालिए। और डाल देंगे थोड़ा सा बेसन का सेव, ये नॉर्मल सेव है। थोड़ा थोड़ा सभी आलूओं के ऊपर डाल देंगे। अब इसके ऊपर डालेंगे भुना हुआ पिसा जीरा और थोड़ा सा काला नमक। तो ये चाट बनकर तैयार है। तो आप दोनों तरीके से इस Tawa Aloo Chat को बना सकते हैं। चाट बहुत ही स्वादिष्ट बना है। आप फ्रिज में आलू बॉयल करके रखिए और दोनों चटनी बनाकर रखिए, तो कभी भी आपका मन करे तो इस चाट को झटपट बनाकर खा सकते हैं। उम्मीद करते हैं रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई है तो लाइक, शेयर, कमेंट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।